Everyone, in this video you will know about the preposition. इस वीडियो में हम प्रीपोजिशन के बारे में जानेंगे, पहले उसका मीनिंग, फिर उसका करेक्ट यूजेस। और हम इस वीडियो में सिर्फ तीन प्रीपोजिशन के बारे में जानेंगे, अबाउट, एबव एंड अक्रॉस। मैंने भी इस वीडियो में सिर्फ तीन प्रीपोजिशन को उठाया है ताकि आप प्रीपोजिशन को अच्छे से समझ सकें और वीडियो भी छोटा हो, क्योंकि हम ज़्यादा समझते हैं तो और ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। हम दो ही तीन या चार को समझें लेकिन क्लियर समझें और अच्छे से समझ में आए। इस उम्मीद के साथ हम वीडियो में सिर्फ तीन ही प्रीपोजिशन को उठाए हैं, डिटेल्स में कहाँ कहाँ इसका एग्जैक्टली यूज होता है through the example. So let's know. पहले हम जानेंगे अबाउट के बारे में, उसका मीनिंग क्या होता है। मीनिंग होता है नियरनेस ऑफ सम काइंड, किसी वस्तु की नज़दीकी, किसी चीज़ की नज़दीकी, किसी प्रकार की नज़दीकी, ठीक है, क्लियर। वहाँ पे हम अबाउट का यूज करेंगे। तो पहला यूज क्या होता है उसका, कंसर्निंग। कंसर्निंग के मीन्स होता है के संबंध में या के बारे में। कंसर्निंग मीन्स होता है के संबंध में या के बारे में। जैसे do you know about him, क्या तुम उसके बारे में जानते हो। तो यहाँ अबाउट हो गया, मतलब कंसर्निंग उसके बारे में, उसके बारे में कंसर्न कर रहे हैं, संबंध में बता रहे हैं। He is careless about his duty, duties, तो ड्यूटीज़ के बारे में वह केयरलेस है, मतलब के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे हम उसके संबंध में या किसी के ड्यूटी के बारे में बता रहे हैं, तो यहाँ पे अबाउट का यूज करेंगे। Tell me about the accident, accident के बारे में या एक्सीडेंट के संबंध में मुझे बताओ। तो यहाँ पे क्लियर हो गया कि के संबंध में या के बारे में जहाँ पे भाव आता है वहाँ पे हम अबाउट का यूज़ करते हैं, ठीक है। दूसरा यूज क्या होता है, कहाँ होता है अबाउट का, के इधर उधर। के इधर उधर का मतलब होता है स्थान का भाव होना चाहिए, नियरनेस ऑफ प्लेस, किसी प्लेस के नज़दीक, इधर उधर जहाँ भाव आता है वहाँ पे हम अबाउट का यूज करते हैं। कैसे करते हैं, let's know. He is wandering about the town, वह टाउन के इधर उधर घूम रहा है, ठीक है, के इधर उधर मतलब प्लेस है टाउन, ठीक है। He is travelling about the world, world क्या है, प्लेस है, प्लेस के इधर उधर या विश्व के इधर उधर वो घूम रहा है, ट्रैवल कर रहा है, यात्रा कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया स्थान के जहाँ भाव आता है और उसका नज़दीक, मतलब आप नज़दीक होते हैं लेकिन क्लियर नहीं पता है कहाँ है, तो वहाँ पे आप इधर उधर की जगह पे अबाउट का यूज़ करेंगे।
के लगभग, मतलब तीसरा यूज होता है के लगभग, मतलब नियरनेस ऑफ टाइम। जब टाइम के नज़दीक पहुंचना होता है, टाइम के नज़दीक हो लेकिन एग्जैक्ट नहीं पता है, तो वहाँ पे हम अबाउट का यूज करेंगे। कैसे? जैसे वो it is about ten o'clock, दस बजने के लगभग है, मतलब दस बजने वाला है, तो वहाँ पे हम अबाउट का यूज करेंगे। बजा नहीं है लेकिन बजने वाला है। He arrived at about seven o'clock, वह सेवन ओ क्लॉक के लगभग पहुँच पहुँचेगा, पहुँच जाएगा या पहुँचा। तो वो टेन सेवन ओ क्लॉक के नज़दीक तक या के लगभग पहुँचा, तो वहाँ पे हम अबाउट का यूज़ करेंगे। मतलब किसी समय के हम आस-पास होते हैं, वहाँ पे हम अबाउट का यूज़ करते हैं। अब चौथा यूज कहाँ करते हैं? चौथा यूज कोई भी कार्य होने होने को है, मतलब तुरंत होने ही वाला है, या कह सकते हैं नियरनेस ऑफ स्टेट या कार्य के तुरंत होने का भाव, वहाँ पे हम अबाउट का यूज करते हैं। जैसे the train is about, sorry the train is about to start, train start होने वाली है, मतलब तुरंत होने वाली है, दो चार मिनट में स्टार्ट होने वाली है। The show is about to start, show start होने वाला है, शुरू होने वाला है, मतलब कुछ समय में, ठीक है। तो हम किसी कार्य के होने का मतलब लगभग होने के पास पहुँच के पास होने का भाव आता है, वहाँ पे हम अबाउट का यूज करते हैं। क्लियर? तो चार जगह अबाउट का यूज होता है। क्लियर? कंसर्निंग के संबंध में, के बारे में या के स्थान में, के इधर उधर या समय के लगभग या कार्य के होने होने को। तो यहाँ पे चार जगह अबाउट का यूज होता है। अब हम आएंगे एबव का यूज कहाँ होता है। एबव का यूज हम पहले मीनिंग जानेंगे। इन हायर पोजीशन, बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे जहाँ पे सेंस आता है वहाँ पे हम अबव का यूज करते हैं। जैसे के ऊपर, पहला यूज क्या है, के ऊपर, लेकिन सटा हुआ नहीं, सिर से सटा हुआ ना हो, हायर हो, बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे हो, वहाँ पे हम अबव का यूज करेंगे। जैसे a sword was hanging above his head, मतलब सिर के ऊपर तलवार लटक रही है, ठीक है, चल रही है, लटक रही है, तो हैंगिंग सिर के बहुत ऊपर, ठीक है, तो वहाँ पे हम अबव का यूज करेंगे। दूसरा यूज क्या है, the plane is flying above the clouds, मतलब विमान बादलों के ऊपर उड़ रहा है, ठीक है, तो फ्लाइंग कर रहा है बादलों के ऊपर, बहुत ऊंचाई का सेंस आ रहा है यहाँ पे, ठीक है, तो वहाँ पे हम एबव का यूज करते हैं, ठीक है, लेकिन बादलों से सटा नहीं है, बादलों के ऊपर है, ठीक है, सटा हुआ ना हो, तो वहाँ पे हम अबव का यूज करते हैं। जहाँ पे बहुत ज़्यादा ऊंचाई की सेंस आता है वहाँ पे हम अबव का यूज करते हैं।
दूसरा यूज क्या होता है एबव का? के से परे या से ऊपर, जैसे बियॉन्ड द रीच ऑफ, मतलब किसी चीज़ से परे हो, किसी चीज़ से परे हो तो वहाँ पे हम एबव का यूज करते हैं। जैसे ही इज़ एबव सस्पिशन, ठीक है, वह संदेह से ऊपर है, ठीक है, संदेह से ऊपर है मतलब बाहर है, तो वहाँ पे हम अबव का यूज करेंगे। We should value honour above life, हमें जीवन से ऊपर सम्मान को महत्व देना चाहिए, मतलब जीवन से ज़्यादा हमें सम्मान को वैल्यू देना चाहिए। तो जीवन से ऊपर, ठीक है, जीवन से ऊपर हमें सम्मान का, तो यहाँ पे जीवन से ज़्यादा हमें सम्मान का मतलब से परे के ऊपर, तो हमारा वहाँ पे हम एबव का यूज करेंगे। The applicants should be above the age of twenty, आवेदक को की आयु बीस वर्ष से ऊपर होनी चाहिए, ठीक है, बीस वर्ष से ऊपर होनी चाहिए, मतलब जो आयु का सेंस बता रहा है वो ऊपर बता रहा है, से ऊपर, ठीक है, एज मतलब twenty, the age of twenty, but twenty का जो एज है उससे ऊपर, से ऊपर होना चाहिए, तो वहाँ पे हम एबव का यूज करेंगे, ठीक है। लाइफ सेंस मतलब किसी चीज़ से ऊपर हो, किसी चीज़ से परे हो, वहाँ पे हम एबव का यूज करेंगे, ठीक है, क्लियर। अब हम आते हैं अक्रॉस का यूज। अक्रॉस का मीनिंग क्या होता है? From one side to the opposite, एक स्थान से दूसरे, मतलब अपोजिट, विपरीत दिशा में, एक स्थान से दूसरे दिशा में, दूसरे छोर तक, या कह सकते हैं अपोजिट डायरेक्शन, विपरीत दिशा, ठीक है। तो वहाँ पे हम अक्रॉस का यूज करेंगे। पहला यूज क्या करते हैं यहाँ पे, के उस पार, उसका मीनिंग कहाँ यूज हुआ है, के उस पार जहाँ पे आता है सेंटेंस में, वहाँ पे हम अक्रॉस का यूज करेंगे। ऑन द अपोजिट साइड, के उस पार का मीनिंग होता है ऑन द अपोजिट साइड, जैसे her house is across the river, ठीक है, उसका घर नदी के उस पार है, ठीक है, नदी के उस पार है, आया सेंस ना, वहाँ पे हम अक्रॉस का यूज करेंगे। The cow swam across the river, ठीक है, काउ नदी के उस पार तैर रही है, के उस पार, नदी के उस पार तैर रही है, तो यहाँ पे के उस पार का जहाँ सेंस आता है वहाँ पे हम अक्रॉस का यूज करते हैं। दूसरा यूज क्या होता है अक्रॉस का, <clears throat> एक छोर से दूसरी छोर तक, तो क्लियर है, from one side to the other side of something, किसी चीज़ के एक छोर से दूसरी छोर तक, समझ गए। Can you swim across the river, क्या तुम एक छोर से दूसरे छोर तक नदी तैर सकते हो, ठीक है, वहाँ पे हम अक्रॉस का यूज करेंगे।
There is bridge across the river. River के एक छोर से दूसरे छोर पर ब्रिज है। ठीक है, तो क्लियर हो गया, एक छोर से दूसरे छोर की जहाँ बात होती है वहाँ पे अक्रॉस का यूज करते हैं। अपोजिट डायरेक्शन की जहाँ बात होती है वहाँ भी अक्रॉस का यूज करते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। जैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। सो नए वीडियो के साथ प्रीपोजिशन के कुछ और भी यूजेज हैं, बहुत सारे प्रीपोजिशन हैं, उसके दो तीन यूजेज लेकर हम फिर वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे। So thanks for watching.